नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धांत Olympic Study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कुछ बच्चे लगातार कह रहे हैं कि सर क्वेश्चंस को जो है फैक्ट्स को वन लीनियर फॉर्म में आप कराइए। तो ग्रामीण योजना एवं प्रबंधन का ये चौथा पार्ट है जो कि क्विक रिवीजन के अंतर्गत, जिसको हमने वन लाइनर के फॉर्म में रखा है। ओके, सो यहाँ पे आप देखिएगा और अगर आपको अच्छा लगता है तो वन लाइनर के फॉर्म में ही हम सारे आने वाले टाइम में वीडियोज़ को कर देंगे ताकि आपको याद करने में और समझने में भी आसानी रहे। यहाँ से क्या होगा कि क्वेश्चन किस तरह से बनता है इसका भी आपको आइडिया लग जाएगा। और यहाँ पे इस वीडियो में हमने 50 क्वेश्चन शामिल किया है जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। ग्रामीण योजना एवं प्रबंधन का ये पचासों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से 1 2 3 नंबर तक फंस सकता है। ठीक है, सो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सर्व शिक्षा अभियान कब शुरू किया गया? तो ये 2001 में शुरू किया गया। ठीक है, सर्व शिक्षा अभियान 2001 में शुरू किया गया। दोस्तों आपको यहीं पे याद करना है, इस वीडियो सेशन को देखने के बाद में ऐसा नहीं कि बाद में देखेंगे, बाद में फाइल से पढ़ लेंगे, नहीं, आपको यहीं पे याद करना है। वीडियो को आप दो बार देखिए, मेरे बोलने से जो आपके कान में आवाज़ पड़ती है उसको, और यहाँ पे जो आप देखते हैं और अपना ध्यान जो यहाँ पे लगाते हैं, इन सारी चीज़ों को केंद्रित करके आप यहीं पे इस 50 क्वेश्चन को याद कीजिएगा। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है, बेरोज़गारी दूर करने की योजना है। तो बेरोज़गारी दूर करने की ट्राइसम योजना है। ठीक है, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम कब स्थापित किया गया? ग्रामीण विद्युतीकरण निगम कब स्थापित किया गया? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापित किया गया। ट्राइसम योजना कब प्रारंभ की गई? ट्राइसम योजना कब प्रारंभ की गई? 15 अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी को ट्राइसम योजना प्रारंभ की गई। ओके, अगला पॉइंट है, सामाजिक वानिकी योजना का शुभारंभ किस वर्ष हुआ? उन्नीस सौ उन्यासी में। अगेन ध्यान दीजिएगा, ट्राइसेम और सामाजिक वानिकी योजना एक ही टाइम पे प्रारंभ की गई। पुनः बोल दे रहा हूँ, ट्राइसेम और सामाजिक वानिकी योजना उन्नीस सौ उन्यासी में प्रभाव में आई। अगला क्वेश्चन है, देश में किस संक्रामक रोग का उन्मूलन कर दिया गया है? तो देश में चेचक रोग का उन्मूलन कर दिया गया है, यानी कि पूरे देश में चेचक रोग का उन्मूलन कर दिया गया है। ठीक है, संक्रमण से फैलने वाला रोग है जो कि एक आदमी से दूसरे आदमी में हवा के माध्यम से भी फैलता है। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना प्रारंभ किया गया था, तो कब प्रारंभ किया गया था? 2001 में। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना 2001 में प्रारंभ किया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ट्राइसेम कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या है? ट्राइसेम कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य ग्रामीण युवाओं को स्वरोजगार एवं प्रशिक्षण देना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। ग्रामीण युवाओं को स्वरोजगार एवं प्रशिक्षण देना ट्राइसेम योजना का मुख्य उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण महिलाओं को आर्थिक सुरक्षा प्रदान करने एवं उनसे बचत की प्रवृत्ति को प्रोत्साहन देने के लिए महिला समृद्धि योजना कब प्रारंभ की गई थी?
तो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को महिला समृद्धि योजना प्रारंभ की गई थी। ठीक है, आप इसको एक बार फिर से देख लीजिएगा, इसका उद्देश्य भी यहीं पे सम्मिलित है। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को महिला समृद्धि योजना प्रारंभ की गई थी। अगला क्वेश्चन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है, 10 लाख कुआं योजना। 10 लाख कुआं योजना प्राथमिक रूप से किससे संबंधित है? तो 10 लाख कुआं योजना किससे संबंधित है? कुआं, तालाब, नलकूप, ये सारी चीज़ें किससे संबंधित हैं? सिंचाई से संबंधित हैं। ठीक है, तो 10 लाख कुआं योजना सिंचाई से संबंधित योजना है। सर्व शिक्षा अभियान के लिए कौन सा कथन सही है? कुछ इस टाइप से क्वेश्चन बनेगा जिसमें चार ऑप्शन देगा। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा एज को लेके, यह है चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा। ठीक है, चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा सर्व शिक्षा अभियान का सही कथन है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन बन सकता है, राष्ट्रीय प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम किस वर्ष प्रारंभ किया गया, जिसमें हम 18 साल से ऊपर तक के जो लोग हैं उनको शिक्षित करते हैं। तो राष्ट्रीय प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम, ऑब्वियस सी बात है, जब देश आज़ाद हुआ था तो उस टाइम एजुकेशन कम था, काफ़ी कम लोग एजुकेटेड थे। अब ऐसा नहीं कि जो 18 साल के बच्चे हैं सिर्फ उन्हीं को स्कूल में नाम लिखाया जाएगा, नहीं, जो बुजुर्ग लोग थे यानी कि 60 साल तक के लोगों तक को शिक्षा दिया गया था, उनको पढ़ाया गया था, शुरू से लेकर लास्ट तक पढ़ाया गया था। लास्ट का मतलब उनको एजुकेट किया गया था, साक्षर बनाया गया था, ताकि आने वाली जो अगली जनरेशन है उनकी वो समझदार हो। ठीक है, तो ये सोच के राष्ट्रीय प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था 1978 में। ठीक है, अगला जो है, अगला क्वेश्चन, दसवीं पंचवर्षीय योजना में आर्थिक विकास का वार्षिक लक्ष्य निर्धारित किया गया था आठ परसेंट। दसवीं पंचवर्षीय योजना में आठ परसेंट, दस का आठ, ठीक है, दसवीं पंचवर्षीय योजना में आर्थिक विकास का वार्षिक लक्ष्य आठ परसेंट डिसाइड किया गया था। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की समयावधि क्या थी? 2007 से बारह, 2007 से बारह ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि थी। ग्यारह का जो है बारह तक अवधि था, देख सकते हैं ग्यारह का बारह तक अवधि था। ठीक है, ऐसे करके आप इसके पहले का भी पहुंच सकते हो। एक का अगर बीच में आपने याद कर लिया तो आप आराम से यहाँ वहाँ करके पाँच घटा के पाँच बढ़ा के अन्य पंचवर्षीय योजना का आप पता कर सकते हैं। तो किन्हीं भी आपको देखना होगा कि सेंटर पॉइंट में आपका क्या सही जा रहा है। बीच में योजनाओं का हुआ था तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए सेंटर पॉइंट को आपको डिसाइड करना और एक याद कर लेना और उसमें पाँच बढ़ा के पाँच घटा के आप योजनाओं का जो समयावधि है उसको याद कर सकते हैं। घबराने की कोई बात नहीं है इसमें। देखिए अगला क्वेश्चन है, भारत में स्वतंत्रता के बाद जीवन का विकास करने के लिए सबसे पहले लागू की जाने वाली योजना का क्या नाम है? स्वतंत्रता के बाद सबसे पहली जो योजना लागू की गई थी वो थी सामुदायिक विकास योजना। देखिए क्वेश्चन कैसे घुमाता है, ठीक है। तो स्वतंत्रता के बाद में लागू की जाने वाली पहली योजना क्या थी? सामुदायिक विकास योजना, जो कि जीवन के विकास से संबंधित थी। इस चीज़ का भी ध्यान रखना। भारत में सामुदायिक विकास योजना किस राष्ट्रीय नेता के जन्म दिवस पर लागू की गई थी? तो महात्मा गांधी। महात्मा गांधी के जन्म दिवस पर राष्ट्रीय सामुदायिक विकास योजना को लागू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में सामुदायिक विकास योजना एक अन्य ग्रामीण विकास योजना का हिस्सा है। वर्तमान समय में सामुदायिक विकास योजना एक अन्य ग्रामीण विकास योजना का हिस्सा है। इस ग्रामीण योजना का क्या नाम है? योजना का नाम है समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम। ठीक है, समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम इस समय वर्तमान में सामुदायिक विकास योजना का एक हिस्सा है। आपको पता होगा सामुदायिक विकास योजना फ्लॉप रही थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जिला ग्रामीण विकास अभिकरण कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो ये 1999 में की गई थी। जिला ग्रामीण विकास अभिकरण कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो 1999 में की गई थी, याद कर लेना। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1930 में सर डैनियल हैमिल्टन ने सहकारिता के आधार पर आदर्श ग्राम योजना कहाँ शुरू किया? आदर्श ग्राम योजना सर डैनियल हैमिल्टन ने सहकारिता के आधार पर मद्रास में शुरू किया, ध्यान रखना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर ने किस वर्ष ग्राम विकास के रूप में श्री निकेतन योजना का प्रारंभ किया? तो 1920 में रविंद्रनाथ टैगोर ने ग्राम विकास के रूप में श्री निकेतन योजना का शुभारंभ किया। टाइम देखता हूँ कितना हो गया, सो ठीक है। अगला क्वेश्चन, कूड़े से हरित ऊर्जा निर्माण में कौन से राज्य अग्रणी हैं? तो महाराष्ट्र और पंजाब ये कूड़े से हरित निर्माण ऊर्जा में अग्रणी है। कौन अग्रणी है? महाराष्ट्र और पंजाब। आईआरडीपी का पूरा नाम क्या है? Integrated rural development programme. Full form दे सकता है और यहाँ पे कुछ कंफ्यूज करके भी दे सकता है। इंटीग्रेटेड लिखा हुआ है, इंटरनेशनल लिख देगा, ठीक है, तो आपको बिल्कुल इंडियन लिख देगा। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि आईआरडीपी का पूरा नाम इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम है। ओके, अगला है इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम का हिंदी अनुवाद क्या है? समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम, जो कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम का ही हिस्सा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आईआरडीपी पूरे देश में कब प्रारंभ किया गया? तो 2 अक्टूबर 1980 को प्रारंभ किया गया। आईआरडीपी पूरे देश में 2 अक्टूबर 1980 को प्रारंभ किया गया। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना किस वर्ष लागू हुआ? तो स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना 1999 में लागू हुआ। कब लागू हुआ? 1999 में लागू हुआ। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, उन्नत बीज कार्यक्रम कब शुरू किया गया? उन्नत बीज कार्यक्रम कब शुरू किया गया? 1965 में शुरू किया गया। ठीक है, उन्नत बीज कार्यक्रम 1965 में शुरू किया गया। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना कब शुरू किया गया? प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना 2000 में शुरू किया गया। ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2000 में शुरू किया गया प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना।
अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम कब शुरू किया गया? तो उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया गया। राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया गया। अगला क्वेश्चन, अन्नपूर्णा योजना कब प्रारंभ किया गया? तो उन्नीस सौ निन्यानवे में प्रारंभ किया गया। कुछ बच्चे कहते हैं सर आप पढ़ते जा रहे हो, देखो मेरा उद्देश्य ये है कि आपको कंटेंट प्रोवाइड कराना, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि मेरे पास समय कम होता है, तो अगर मैं यहाँ पे सारी चीज़ों को डिटेल करने में फंस जाऊँगा तो मुझे खुद पढ़ना पड़ेगा, और मैं चाहता हूँ कि आपको एटलीस्ट कंटेंट प्रोवाइड कराया जाए। आपको पता होगा मैं दस से पंद्रह दिन का बीच में गैप ले लेता हूँ, तो क्या होता है कि मैं चाहता हूँ कि पहले खुद अध्ययन करके सारी चीज़ों को आपके सामने पेश किया जाए, क्योंकि ग्रामीण परिवेश एक ऐसा टॉपिक है क्योंकि बिना पढ़े कोई भी नहीं पढ़ा सकता है। कोई कोर्स तो है नहीं कि आपने इससे बी ए या एम ए किया हुआ है, तो ये अध्ययन करके ही पढ़ाया जा सकता है, तो उसके लिए समय चाहिए। और अब समय निकालने के लिए इसका मतलब ये है कि आपको फिर कंटेंट भी ना मिले फाइनली। तो मैं चाहता हूँ कि कंटेंट मैं बना के आपको दे दूँ, चाहे वीडियोस के माध्यम से, चाहे पीडीएफ के माध्यम से, चाहे पेड कोर्स के माध्यम से, आप तक कंटेंट पहुँचे, ये हमारा उद्देश्य है, ठीक है। तो आप लोग ये शिकायत मत करना कि आप तो पढ़ते जा रहे हैं, आप एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं। दोस्तों जब पढ़ के पढ़ाता हूँ तो वहाँ पे एक्सप्लेन भी करता हूँ, लेकिन जब समय कम होता है और आपके पास भी अब समय कम है, आपको कहानी सुनने की ज़रूरत नहीं है, जितने जितने से ज़्यादा जितना ज़्यादा हो सके आप क्वेश्चंस को पढ़िए, फैक्चुअल चीज़ों को देखिए, ठीक है। कहानी समझने का अब वक्त नहीं है कि बहुत डीप में जाके कॉन्सेप्ट समझना है। जब टाइम था तब तो पढ़ा नहीं, अभी एक डेढ़ महीने एग्ज़ाम रह गया है तो डीप में जाके कॉन्सेप्ट समझने की ज़रूरत नहीं है। आप ऑब्जेक्टिव्स देखिए, मॉक टेस्ट सॉल्व कीजिए, प्रैक्टिस क्वेश्चन देखिए, वन लाइनर कीजिए, यही सारे तरीके हैं। और यही सारे तरीके करके कुछ लोग जॉब बाद में पा जाएंगे और आपको लगेगा कि यार आपने इतना मेहनत किया, लगातार पढ़ते रहे लेकिन जॉब नहीं लगी। क्योंकि कुछ लोग होते हैं कि शॉर्ट तरीके से पढ़ते हैं और उनका सिलेक्शन हो जाता है, कुछ लोग होते हैं मेहनत करते रहते हैं लेकिन तब भी सिलेक्शन नहीं होता है। यही फ़र्क होता है, सही समय पे सही चीज़ों को करना, ठीक है। तो वन लाइनर अच्छे से पढ़िए। यहाँ पे जो मैं समझा रहा हूँ पचास क्वेश्चन हमने लिया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है। ओके, देखिए अन्नपूर्णा योजना का प्रारंभ किया गया उन्नीस सौ निन्यानवे में प्रारंभ किया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण निर्माण केंद्र की सर्वप्रथम स्थापना कहाँ पर हुई? ग्रामीण निर्माण केंद्र की सर्वप्रथम स्थापना कहाँ पर हुई? केरला में हुई। राम मनोहर लोहिया Gram Vikas Yojana का मुख्य लक्ष्य क्या है? गांव का सर्वांगीण विकास, ठीक है, गांव का सर्वांगीण विकास। राम मनोहर लोहिया Gram Vikas Yojana का मुख्य लक्ष्य है गांव का सर्वांगीण विकास। अगला क्वेश्चन है, जनेश्वर मिश्र ग्राम योजना के अंतर्गत कौन सा कार्य किया जाता है? रोड व नाली निर्माण, पेयजल व्यवस्था, प्रकाश व्यवस्था। तीन चीज़ें हैं, ध्यान रखिएगा, रोड व नाली निर्माण, पेयजल व्यवस्था और प्रकाश व्यवस्था। जनेश्वर मिश्र ग्राम योजना के अंतर्गत ये चीज़ें आती हैं। अगला क्वेश्चन है, सामुदायिक विकास योजना कब प्रारंभ किया गया? सभी को पता होगा, उन्नीस सौ बावन में प्रारंभ किया गया। जवाहर ग्राम समृद्धि योजना कब प्रारंभ किया गया? नाइनटीन नाइन्टी नाइन में प्रारंभ किया गया, उन्नीस सौ निन्यानवे में। अगेन उन्नीस सौ निन्यानवे में, ध्यान दीजिएगा। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना और जवाहर ग्राम योजना ये उन्नीस सौ निन्यानवे में प्रारंभ किया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, आम आदमी बीमा योजना के अंतर्गत कौन सी संस्था कार्यदायी है?
भारत बीमा, भारतीय बीमा निगम एलआईसी। आम आदमी बीमा योजना के अंतर्गत एलआईसी संस्था कार्यदायी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष किसान सम्मान दिवस कब मनाया जाता है? 23 दिसंबर को मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष किसान सम्मान दिवस कब मनाया जाता है? 23 दिसंबर को मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश के पिछड़े एवं सुदूर क्षेत्रों के कृषकों को कृषि संबंधित जानकारी देने के लिए संचालित प्रचार वाहन का क्या नाम है? किसान रथ सेवा। उत्तर प्रदेश में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग कब लागू किया गया? वर्ष 2012 में। कब लागू किया गया? वर्ष 2012 में। उत्तर प्रदेश में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग 2012 में लागू किया गया। मौसम आदि के कारण किसान को होने वाली हानि से बीमा लाभ प्राप्त करने के लिए किस बीमा योजना का संचालन किया जा रहा है? राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना। अगला क्वेश्चन है, रोजगार आश्वासन योजना कब प्रारंभ किया गया? 2 अक्टूबर 1999 को। रोजगार आश्वासन योजना 2 अक्टूबर 1999 को प्रारंभ किया गया। कुछ चीज़ें रिपीट हुई हैं, डेट है इसलिए मैं उनको रिपीट कर दिया हूँ जान के, अगर क्वेश्चन पढ़ता था तो उनको मैंने लिया है, ले लिया है फिर से। अब यहाँ पे ऐसा नहीं कि कई बार रिपीट हुआ है, दो तीन क्वेश्चन ही रिपीट हुआ है, तो आप लोग कन्फ्यूज मत होना, क्योंकि डेट है दोस्तों, डेट आप जितनी बार देखेंगे उतना जल्दी आपको याद होगा। तो रोजगार आश्वासन योजना 2 अक्टूबर 1999 को प्रारंभ हुआ। प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना कब प्रारंभ किया गया? 2000 से 2001 वित्तीय वर्ष है ये, 2001 से 2000, 2000 से 2001 के बीच में प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना का शुभारंभ हुआ। संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना कब लागू किया गया? 25 दिसंबर 2001 को लागू किया गया, ठीक है। ई प्रशासन के क्या लाभ हैं? ई प्रशासन के क्या लाभ हैं? उच्च आय, कुल लागत में कमी, संचार लागत में कमी, ओके। अगला है, भारत में दूरसंचार नीति की घोषणा कब की गई? 26 मार्च 1999 को की गई। भारत में ग्रामीण विकास और पर्यावरण का अभिनव कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया? 1999 में प्रारंभ किया गया। भारत में योजना आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई? सन 1950 में हुई। ध्यान दीजिएगा, महत्वपूर्ण है। योजना आयोग की स्थापना 1950 में हुई और इसके पहले अध्यक्ष जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। अभी ये नीति आयोग के नाम से जाना जाता है और प्रधानमंत्री ही इसके अध्यक्ष होते हैं, यानी कि इस समय नीति आयोग के अध्यक्ष ओके नरेंद्र मोदी हैं, ठीक है, श्री नरेंद्र मोदी हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति का निर्माण कब किया गया? 2002 में किया गया। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति का निर्माण 2002 में किया गया। भारत में योजना आयोग का कार्यालय कहाँ पर है? दिल्ली में है। भारत में योजना आयोग का कार्यालय कहाँ पे है? दिल्ली में है। आठवीं पंचवर्षीय योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई? उन्नीस सौ बानवे में प्रारंभ हुई, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे में प्रारंभ हुई आठवीं पंचवर्षीय योजना। कौन सी पंचवर्षीय योजना कौन सी पंचवर्षीय योजना के मध्य में योजना आयोग का स्थान नीति आयोग ने ले लिया? बारहवीं पंचवर्षीय योजना में, ठीक है, बारहवीं पंचवर्षीय योजना में योजना आयोग का स्थान नीति आयोग ने ले लिया। तो यहाँ पे बावन क्वेश्चन है टोटल, मैंने कहा था पचास क्वेश्चन करवाएंगे क्योंकि कुछ क्वेश्चन रिपीट हुए थे। सो, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा, और अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा हो तो आप अप्रिशिएट करना, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना कि ये पचासों क्वेश्चन जो मैंने यहाँ पे दिया अभी के अभी आप फिर से रिपीट करके देखेंगे, और मुझे उम्मीद है कि यहीं पे आप याद करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। इसका रिव्यू ज़रूर करना कमेंट सेक्शन में कि ये कैसा लगा। अगर अच्छा लगा होगा तो कुछ सीरीज़ को हम ऐसे ही प्रारंभ करेंगे। बाकी देखते हैं क्या करना है, समय जैसा मिलता है आगे किया जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद।